Dil Hai Nagmanigar रहता है, हाँ तेरा इंतजार रहता है। दिल है नगमा निगार रहता है, हाँ तेरा इंतजार।
हाँ तेरा इंतज़ार रहता है तो इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होती हैं जब एक कलाकार वहाँ तक पहुँच जाता है जो उसकी मंजिल होती है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं Dr Deepak Setia जी से ये पूछ कर कि जब ये एल्बम का कॉन्सेप्ट आया और आपने देखा गीता जी को इस एल्बम की तैयारी करते हुए, वो सारा आपके लिए कैसा अनुभव था?
बहुत अच्छा अनुभव था अशोक जी कि कोई फ़ोन आ रहे हैं, कह रहा क्या जा रहा है, बहुत अनुरोध किया जा रहा है कि ये गाना, ये गज़ल आपसे ही सुनने को मन करता है और बहुत सारे लोग सुनेंगे। और जिन्हों जो लेखक हैं उनका ये कहना था कि मैंने पहले लोगों से भी ट्राई किया जो कि जाने माने लोग थे हिंदुस्तान में भी, पाकिस्तान में भी, पर मुझे आपके वो बचपन में सुनी हुई आवाज़ याद आती है और मैं चाहता हूँ कि आप इन गानों को अपने शब्द दें।
तो क्या ऐसा रहा कि आप, बिल्कुल आप ईमानदारी से बताइए, ऐसा कभी रहा कि आपने रिक्वेस्ट किया हो कि मुझे वो गाना सुनना है, या ऐसा कभी हुआ नहीं?
नहीं, बहुत बार हुआ। I mean, अगर आप इसकी आवाज़ आप तो सुनते रहे हैं तो ऐसी आवाज़ कोई किसका मन नहीं करेगा कि सुने।
तो ये मैं आपको घर में बताऊं तो क्या पति ऐसे होते हैं उनका मन, मन नहीं करता है आमतौर पर, ये देखा गया। तो कौन सा गीत है जो इनका गाया हुआ आपको विशेष पसंद आता रहा पहले, अब भी आता हो लेकिन?
अब ये हम्म,
जी।
बहुत पुराना गीत है, शायद गीता को ज़्यादा याद होगा मेरे से, तो वो मेरे सनम पिक्चर का गाना है।
तो गीत
जब चली ठंडी हवा, जब उठी काली घटा, मुझको ऐ जाने वफा तुम याद आए।
तो एक होता है किसी के द्वारा कंपोज किए हुए गीत को गाना, एक होता है खुद कंपोज करना। तो इस एल्बम में कंपोजर के रूप में भी आपका नाम है, तो ये जो रोल है कंपोजर वाला, इसका जो प्रोसेस, क्रिएटिव प्रोसेस है, उसके बारे में कुछ बताएं आपका।
देखिए अशोक जी, जैसे मैंने पहले कहा, मैंने मधु जी को भी कहा कि मैं गायिका हूँ, मैंने कंपोज कभी किया नहीं है ऐसे, तो उन्होंने थोड़ा मुझे इनकरेज किया कि करके देखो क्या कैसे आपको लगता है, पढ़ती हो आप कविता तो आपको कैसा आता है आपके अंदर। तो वो कर, करके देखो आप। तो मैं बैठी उसको लेके, और यकीन मानिएगा मैंने कोई पहले साज नहीं उठाया उसको बनाने के लिए। एक कविता, मेरा जो अपना तरीका है उसको कंपोज करने का, जैसे मैंने इसमें किया कि कविता हाथ में लेके मैं उसको एक तरह से विजुअलाइज करती हूँ, जिसमें थोड़ा मेरा अनु-, अभिनय का अनुभव मेरे ख्याल से कहीं मुझे खींचता है वहाँ। मैं उसको, मैं कविता पढ़ते हुए उसको अनुभव करती हूँ सीन बाय सीन अपने मन में। जैसे इसमें तीसरा गाना है मेरे ख्याल से वो, चलो ओढ़ूं तुम्हारी
जी।
याद की चुनरी, सबसे पहले मैंने एक्चुअली वो किया था कंपोज।
तो अब ये थोड़ा गुनगुना कर हमसे हमारे साथ बांटें।
चलो ओढ़ूं तुम्हारी याद की चुनरी, सजूं संवरूं जरा मेहंदी लगा लूं, चलो कंगन पहन लूं और गालों पर कहीं काजल का छोटा सा दिल बना लूं।
And here is um, part of my conversation with the lyricist himself. Let us watch Madhup Mohta ji. Uh, this interview was recorded uh, using FaceTime. Take a look.
तो मैं उनसे ये चाहता था कि वो अपनी आवाज़ में बिना किसी ऑर्केस्ट्रा या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के उनको रिकॉर्ड करें। उन्होंने वो भेजी और मैंने अपने घर में आयोजित होने वाली कई गोष्ठियों में उनको मित्रों को सुनाया और सभी ने कहा कि गीता की आवाज़ में वास्तव में वो कशिश है जो गीता दत्त की आवाज़ में थी, जो एक ट्रेंड वॉइस होती है वो नहीं, जो एक फ्री फ्लोइंग नैसर्गिक आवाज़ होती है। तो मेरे ख्याल से रिकॉर्डेड म्यूजिक का ये गीता का पहला प्रयास है और जो मेरे मित्रों का सर्कल है, मुझे नहीं मालूम कि वहाँ कितने लोगों ने ये है, लेकिन इसका जो तीसरा ट्रैक है वो मेरा ऐसा सर्कल जो गांव से जुड़ा हुआ है, फोक सर्कल में, वहाँ ये काफ़ी पसंद की गई है, चलो ओढ़ूं तुम्हारी याद की चुनरी। और जो अंतिम कविता है जिसको इन्होंने फिर फ्री फ्लो में गाया है, तुमने कभी रात की खामोशी से, वो अर्बन सर्कल्स में जो एक अर्बन एनोमी की कविता है वो दिल्ली में काफ़ी चल रही है। उन्होंने मेरी कविता को जीवंत किया है और इसके लिए मैं उनका आभारी हूँ।
तुमने कभी रात की खामोशी से बातें की हैं, उसकी तन्हाई का दर्द कभी बांटा है।